हलो फ्रेंट्स वेलकम डू मैं चैनल एंजोई गाडनिंग तो फ्रेंट्स आज मैं आपको जिस प्लांट के बारे में बताने वाली हूँ उसका नाम है ब्रायफाइलम यह पत्थर चट्टा इसको कॉमन नाम से बुलाते हैं साइंटिफिक इसका जो नेम है वो ब्रायफाइल क्रेसुलेसी फैमिली का यह प्लांट है और इतना गजब का मिरेकुलस प्लांट है कि अगर मैं अभी आपको सारे इसके जो गुण बताऊंगी ने एक एक करके इसकी जो क्वालिटीज है तो आपको ऐसा लगेगा कि हमें आज ही जाकर के यह प्लांट खरीद के लेके आना इतना बढ़िया मेडिसिनल प्लांट है यह घर में सबके होना चीए चाहें आप उसको बालकनी गार्डन में लगाएं क्यारी में लगाएं कहीं भी लगाएं इसली ग्रो कर हो जाता है तो फ्रेंड्स से एक बात जरूरी बता देती हूँ आपको फ्रेंड्स मेरा एक नीती टाइब का प्लांट है और इसकी लीफ है इसमें आपको यह जगे जगे इस तरह से यह देखिए बीच में जो है इसमें कर्फ दिखाई दे रहे हैं इसकी जो ग्रूब्स है यहां से इसमें जो है छोटे-छोटे प्लांटलेट्स निकलते हैं और उनसे यह बहुत ही घर में यह देखिए इसमें के छोटी सी एको जंगली पौधा हो गया है तो इसको में निकालती जा रही हूं बात करते करते तो यह जो है और मेंडल प्लांट भी बन जाता है मतलब लगाने से घर में जो है बड़ा अच्छा देखने में ग्रीन ग्रीन सा बड़े-बड़े दिन की मईज उनकी जो गर्मी होती है तो बाकी तो यह कि आराम से यह सह लेता है कितनी भी गर्मी को क्योंकि इसकी पत्तियां जो है काफी ठेक और हैवी है आप यह देखिए इसकी पत्तियां जो है इसमें रेड-रेड कलर की चुटी-चुटी सी ब्रांचेज है जिसके अगर उजला एकर रखना है लेगी आपका सब्सक्राइब का सुटाइ influen्चनन जो सब्सक्राई के सयक्यां पानी सल्तियां कि पत्तिुटि neurotौी गिवन 주्यूर में पानी पानु है प्ली क्म चाहिए प्लेशिज होता है एक प्लांट लेके आए और बहुत सारे ग्रो हो जाते हैं हर गंबले में एक पत्ति आप डाल दीजिए और हर पत्ति के बीच में जो ग्रूफ थी न वहां से एक छोटा प्लांट लेके आएंगे न तो उससे आप 15-20 प्लांट बना सकते हैं और भी नए और आप इसकी को देन हैं तो आप इसको गिफ्ट दे सकते हैं और बहुत ही अच्छा लगेगा उसको क्योंकि यह बहुत ही प्यारा है ग्रो बहुत इजिली हो जाता है हाडी प्लांट है बहुत इसकी मिट्टी जो है न वह सौगी नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल भी पानी मतलब आपको इतना द बाहरेंगे उसको उपर लेयर आपको लगे हाथ से चू करकर के पानी दे दिजेए वरहना यह बाहर दस दिन तक आपको पानी देनी की ज़रूत नहीं कितने सारे आ रहे हैं देखिया तो से हLawd- Bhagak Village transaction जो मैंने तियार करी है वो देखिए इसके अंदर मैंने एक पार्ट गोबर की खाद और एक पार्ट सेंड लिए मैंने इसके अंदर तीनों को मिक्स करके इसकी जो है मैंने सोईल तियार करी है और इस में से तीनों में से अगर आपके पास सेंड नहीं है तो गार्डन सोयल और गोबर की खाद भी आप ले सकते हैं बहुत ही आराम से यह उग जाता है उसके अंदर और प्रोपोगेशन की बात अगर मैं करूँ तो फ्रेंड मैंने आपको बताई दिया कि यह बहुत ही इजिली प्रोपोगेट होता है मतलब आपको इसकी पत्ती तोड़के लगा करके ग्रो करने की बिल्कुल जरूत नहीं है इसकी पत्ती अपने आप भी नीचे गिर जाती है न तो बहुत सारे सेकड़ों प्लांट से नीचे से अपने आप ही आते हैं क्योंकि बहुत ही आसानी से खुदी प्रोपोगेट होता रहता है इसको कटिंग से भी लगाया जा सकता है तो इसकी ग्रोइंग कंडिशन तो मैंने आपको बता दी लाइट सॉयल और वाटर मैंने आपको बताई दिया लेकिन अब मैं आपको बताती हूँ इसकी मेडिसिनल यूज इसको स्पेशली किडनी डिजीज के लिए बहुत अच्छे से इसको जो है जाना जाता है कि अगर इसको अपने यूज में लिया है इसको आयरवेदिक तरीके से तो किड्नी का स्टोन को कहते हैं कि 100% तक ये बिलकुल खतम कर देता है बहुत ही मतलब जो है एक दम रामबान केते नहां आशदी है ये बिलकुल वही काम करता है किड्नी के स्टोन के लिए एक चाहिए वो गाल बेडर का हो किड्नी का स्टोन हो बहुत ही मतलब अच्छे से सको खतकर देता है ये Urinary problem में भी यह बहुत काम आता है इसके लवा जखम हो जाया कहीं तो जखम को भरने में यह बहुत काम आता है जैसे कहीं फुंसी बंसी हो जाती है पस पढ़ जाता है तो उसको भी यह जो है क्रैक करके उसका पस बहुत अच्छे से निकाल देता है उसमें भी काम आता है ये लुकियमिय में ने काम आता है हेडिक में तो इसका बहुत ही अच्छे से यूज होता है जैसे किड्नी स्टों में है जैसे कोई माईगरेंग की प्रॉबलम हो सिर में—ophan miPAas in प्रिंजемуetta है यहीं से वह प्लांट प्लांटलेट्स निकल के आते हैं इसके बहुत ही बस इसको आपको अगर खुद से आपको प्रोपोगेट करना है तो इस तरह से इसकी पत्ती तोड़िए और इस पत्ती को आप सिंपली एक गंबले के अंदर रख देंगे न तो यह खुदी अपने आप इसके प्लावर्ड होते हैं तो वह भी बहुती देखने में भी बहुत प्यारे लगते हैं वह जपने कैसे अड़ होग जाता है और बहुती एजली मिल जाता है ज्यादा परीशाण भी थोadomo पड़ेगा आपको बस पानी का specially और light का आपको बहुत ध्यान रखना है तो friends वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजिए, share कीजिए subscribe कीजिए मेरे चैनल को और हाँ नीती's cooking वाला चैनल देखना बिल्कुल मत भूलिएगा वहाँ पर मैं बहुत अच्छी recipes डालती हूँ आपको बहुत पसंद आएंगी तो उसको भी subscribe कीजिएगा और हाँ friends pest की बात मैं बताना बूल गई इसमें pest की वैसे ज़्यादा problem होती नहीं है अगर हो तो आप neem oil या soap solution इसमें इस प्रे कर सकते हैं बाई